जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग vibhajaka ke niyam पर आधारित प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। इसके पहले के वीडियो में भी हम लोगों ने vibhajaka ke niyam पर आधारित प्रश्नों को सॉल्व किया है, तो आज भी कुछ प्रश्नों को प्रैक्टिस करेंगे। तो जो भी मित्र अभी तक चैनल पर नए हैं और गणित पढ़ना चाहते हैं तो वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अपनी गणित की तैयारी को आगे मुकम्मल करें। चलिए शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न की ओर। आज का पहला प्रश्न आपके सामने है, कह रहा है यदि छः अंकों की एक संख्या यदि छः अंकों की एक संख्या है और संख्या क्या है six x two nine zero four two nine zero four eight two nine zero four three three, हाँ, और ये संख्या अट्ठासी से विभाजित है, अट्ठासी से विभाजित है तो x का मान ज्ञात करिए, x equal to question mark. अब ये प्रश्न पूछा गया है सी जी एल दो हज़ार उन्नीस में। छह अंकों की एक संख्या है, अट्ठासी से विभाजित है और कह रहा है तो अट्ठासी से विभाजित होने के लिए क्या शर्त होनी चाहिए, वो संख्या आठ और ग्यारह दोनों संख्याओं से विभाजित होनी चाहिए। तो आठ से vibhajaka ka niyam ये कहता है, तो आठ से तो विभाजित होगी, अब हमको ग्यारह से vibhajaka ka niyam पता करना है, क्योंकि आठ से vibhajaka ke niyam के आधार पर ये संख्या जो आखिरी तीन अंक है वो आठ से विभाजित होने चाहिए। तो तीन अंक तो ऑलरेडी दिए हुए हैं, तो आठ से vibhajaka ke niyam के आधार पर चेक नहीं करेंगे, अब सीधे ग्यारह से ही चेक करेंगे, ग्यारह के आधार पर इसको फाइंड करेंगे इन सब वैल्यू को। ग्यारह की vibhajaka ka niyam यह कहता है कि अल्टरनेट जो भी नंबर दिए हैं उनका योग, उनके योग का जो अंतर हो वो बराबर, उनके योग का अंतर जीरो हो या फिर ग्यारह या ग्यारह का गुणज हो। तीन तीन जीरो चार होगा ना यहाँ पे, हाँ ठीक है। तो अब देखिए अल्टरनेट मतलब पहले तीसरे स्थान पे क्या क्या है, एक तीन पाँच पे इनको योग करके छः दो आठ आता है। इधर देखिए इनका योग क्या करेंगे, एक तीन जीरो, हाँ। अब देखिए इनका योग चार नौ चार तेरह, तेरह प्लस एक्स बराबर तेरह प्लस एक्स होना चाहिए। अब इधर जोड़ेंगे तो इसका मतलब यह है कि इनका जो बराबर नहीं होगा, इनका जो अंतर हो वो ग्यारह होना चाहिए, इनका जो अंतर हो वो ग्यारह होना चाहिए। तो इसका मतलब है कि अगर हम आ, इधर उतना जोड़ दें, तेरह में कितना जोड़ दें कि माइनस करने पे ग्यारह आ जाए, तो तेरह में अगर हम जोड़ दें छः, तेरह छः उन्नीस हो जाएगा, तेरह प्लस छः उन्नीस हो जाएगा, उसमें से आठ घटा देंगे तो ग्यारह आ जाएगा। तो अगर हम x का वैल्यू छः रखते हैं तो अपना काम हो जाए। तो x की वैल्यू कितना आ गया, छः, जो कि आंसर है आपका। इसी तरीके से अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं। प्रश्न कह रहा है यदि छह अंकों की एक संख्या है और संख्या क्या दिया हुआ है फोर एक्स, संख्या क्या दिया हुआ है फोर एक्स Five seven three y, five seven three y, ये छह अंकों की संख्या है और ये संख्या बहत्तर से विभाजित है, बहत्तर से विभाजित है। तो बताइए x plus Y का मान क्या होगा, x plus y equal to question mark है। अब देखिए बहत्तर से विभाजित है तो जरूरी है कि ये संख्या आठ गुणे नौ से विभाजित हो। आठ से vibhajaka ka niyam कहता है लास्ट के तीन अंक आठ से विभाजित होने चाहिए। चलिए चेक करते हैं, सात तीन वाई और आठ नौ बहत्तर हो जाएगा, इधर करेंगे तो एक इधर बच जाएगा। अगर हम यहाँ पे छः लिख दें तो x का y की जगह पे छः लिख दें तो आठ दूनी सोलह हो जाएगा और इधर ये कैंसिल हो जाएगा, तो y की वैल्यू हमको फाइंड हो गई छः। अब देखिए नौ के vibhajaka ka niyam कहता है कि इनको इनका जो योग होगा सभी दी गई संख्याओं का योग नौ से विभाजित होना चाहिए। चलिए अभी दी हुई संख्याओं का योग ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पे छः छः तीन नौ और नौ सात सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, सोलह पाँच इक्कीस और चार पच्चीस, पच्चीस प्लस एक्स जो होगा वो नौ से विभाजित होना चाहिए। अगर नौ त्रिक सत्ताईस कर दें तो यहाँ पे अगर दो लिख दें तो पच्चीस दो सत्ताईस हो जाएगा, विभाजित हो जाएगा। तो कितना आ गया, और x की वैल्यू यहाँ से x और y की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे तो x की वैल्यू अपने पास है दो और y की वैल्यू है छः, तो बराबर कितना आ जाएगा आंसर आठ आ जाएगा। इसी तरीके से एक प्रश्न को और सॉल्व करते हैं। प्रश्न कह रहा है x का कौन सा मान रखने पर, x का कौन सा मान रखने पर मतलब x equal to question mark, x का कौन सा मान रखने पर एक सात अंकों की संख्या, सात अंकों की संख्या क्या है, चार छः तीन नौ, चार छः तीन नौ तीन एक्स आठ, ये ग्यारह से विभाजित हो जाएगी, ग्यारह से विभाजित हो जाएगी। ग्यारह से vibhajaka ka niyam कहता है अल्टरनेट का योग का अंतर जीरो हो या फिर ग्यारह का गुणज हो। चलिए ये देखिए चार तीन सात, सात तीन दस, दस आठ अठारह, अठारह इधर हो गया। अब देखिए इसको जोड़ने पे नौ छः पंद्रह, पंद्रह प्लस एक्स, पंद्रह प्लस एक्स, अगर इधर पंद्रह प्लस तीन कर दें तो बराबर अठारह हो जाएगा, तब दोनों का अंतर शून्य हो जाएगा। तो अगर x की वैल्यू तीन रख दें तो अपना काम हो जाएगा, x की वैल्यू तीन इसका आंसर होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं। एक प्रश्न और है, कह रहा है कि नौ एक आठ सात छः सात छः एक्स दो एक्स दो बहत्तर से विभाजित है, बहत्तर से विभाजित है।
तो x का मान ज्ञात करिए, x equal to question mark. ये भी संख्या उसी तरीके से, ये भी प्रश्न उसी तरीके से होगा। आप लोग इसको घर पे सॉल्व करके कमेंट सेक्शन में बताइएगा इसके जवाब को, ठीक है। x का वैल्यू क्या होना चाहिए। चलिए अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं। x का मान क्या हो, ये भी प्रश्न पूछा गया है सी जी एल दो हज़ार उन्नीस में। x equal to question mark, जैसे कि x का मान क्या हो जिससे कि ये संख्या पाँच छः पाँच छः एक्स बाईस बहत्तर से विभाजित हो, बहत्तर से विभाजित हो। तो ये भी संख्या इसी, ये भी प्रश्न उसी तरीके से होगा, लेकिन इसको हम लोग सॉल्व कर दे रहे हैं यहीं पे। इसके पहले वाले प्रश्न का जवाब आप लोग दीजिएगा। आठ गुणे नौ से ये संख्या विभाजित होनी चाहिए, आठ नौ बहत्तर होगा। अब आठ और नौ से विभाजित है तो आठ से vibhajaka ke niyam पे ही इसको हो जाए, क्योंकि ये तीन जो आखिरी के तीन अंक है ये आठ से विभाजित होने चाहिए। या तो फिर चाहे इसको आठ से कर लीजिए चाहे नौ से कर लीजिए तो भी हो जाएगा। एक बार आठ से करते हैं, एक बार नौ से करते हैं। आठ से vibhajaka ke niyam पे ये आखिरी तीन अंक आठ से विभाजित होने चाहिए। इधर हो जाएगा इधर एक्स दो दो, ठीक है। तो अब यहाँ पे कौन सी संख्या रखें जिससे कि यहाँ पे अपना काम हो जाए। तो अगर यहाँ पे लास्ट में बत्तीस दो है तो हमको यहाँ पे बत्तीस लाना पड़ेगा, तभी जाके ये संख्या ये जीरो हो जाएगा। और बत्तीस लाने के लिए बत्तीस लाने के लिए यहाँ पे क्या होना चाहिए, कम से कम पाँच शेष बचना चाहिए। आ, मतलब कि तीन दो आ, इसमें से हमको ऐसी संख्या यहाँ पे लानी चाहिए जिससे कि यहाँ पे तीन शेष बचे। तो अगर यहाँ पे नौ आ जाए तो ये संख्या हो जाए नौ तीन बारह। तो यहाँ पे नौ कब आएगा, आ, आठ, एक बार नौ से इसको करते हैं उसके बाद आठ पे करते हैं, चेक करते हैं। पहले एक बार नौ से इसको चेक कर लें, उसके बाद फिर आठ से भी चेक करेंगे इसको। नौ से vibhajaka ka niyam कहता है अंक सब दी गई सभी अंक अंकों का योग जो है वो नौ से विभाजित होना चाहिए। तो छः पाँच ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह छः बाईस, तेईस चौबीस, पच्चीस छब्बीस, तो छब्बीस ये हो गया और छब्बीस प्लस एक्स हो गया। तो नौ से vibhajaka ka niyam कहता है कि वो संख्या विभाजित होनी चाहिए। तो नौ त्रिक सत्ताईस होता है। तो अगर यक्स का मान एक रख दें तो अपना काम हो सकता है। तो एक रखने पे एक रखने पे नौ त्रिक सत्ताईस हो जाएगा, यक्स का मान एक रखते हैं। चलिए अब देखिए, लेकिन ये संख्या आठ से भी विभाजित होनी चाहिए, ये संख्या आठ से विभाजित होनी चाहिए। तो एक तो एक रखने पे काम हो जाएगा और दूसरा और क्या रखें, एक बार देखते हैं, एक सौ बाईस इधर ये हो जाएगा।
सॉरी यहाँ पे दो नहीं पाँच होगा, एक मिनट, यहाँ पे पाँच दो होगा। ये प्रश्न सी जी एल में पूछा गया था, यहाँ पे पाँच होगा तब हो जाएगा। आठ और नौ से विभाजित होना चाहिए, तो नौ के आधार पे हम लोग देख रहे थे, तो ये कितना होगा, पाँच छः पाँच ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, छः बाईस, बाईस पाँच सत्ताईस, दो उनतीस। इसको उनतीस प्लस एक्स है, नौ से विभाजित करेंगे, नौ त्रिक सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस होगा। और इधर नौ और यहाँ पे पाँच, यहाँ पे सात लिख दें, यक्स के पे सात लिख दें तो अपना काम हो जाए, उनतीस सात छत्तीस हो जाएगा। तो x की वैल्यू हमको प्राप्त हो गई सात। अब देखते हैं ये आठ से विभाजित है कि नहीं। सात सौ बावन आखिरी के तीन अंक होंगे और ये देखते हैं आठ से विभाजित है कि नहीं। तो आठ नौ बहत्तर, तीन बचा यहाँ पे दो, तो आठ चौक बत्तीस, तो ये हो गया, आठ और नौ दोनों से विभाजित है। पहले हम लोगों ने गलती किया था यहाँ पे आ, मिस्टेक से दो लिख दिया था पाँच की जगह पे, इसीलिए गड़बड़ी हो रही थी। चलिए अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं। एक अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है और कह रहा है कि x के किस मान के लिए x equal to क्या होना चाहिए जिससे कि ये संख्या पाँच पाँच तीन पाँच जीरो एक्स दो जो कि बहत्तर से विभाजित हो। तो देखिए ये भी बहत्तर से विभाजित है, मतलब आठ और नौ से विभाजित होनी चाहिए, आठ और नौ से विभाजित होनी चाहिए। तो आठ से vibhajaka ke niyam पे इसको चेक कर लेते हैं, जीरो एक्स दो, तो अगर यहाँ पे तीन रख दें तो शायद ये अपना काम हो जाए। तो आठ चौक बत्तीस, तो या फिर आठ नवा बहत्तर हो, या अगर यहाँ पे तीन या फिर सात, तीन या सात रखने पे, क्योंकि अभी हमको नौ से भी तो चेक करना है। देखते हैं किस मान के लिए ये सही होगा। पाँच पाँच दस, दस तीन तेरह, तेरह पाँच अठारह, अठारह दो बीस, बीस तो यहाँ पे सात ही सेटिस्फाई करेगा, बीस सात सत्ताईस। और देखिए और देखिए कि ऑप्शन में तीन और सात दोनों दिया हुआ है, तो अगर जो पहले देखेगा अरे तीन से हो गया आठ चौक बत्तीस, तो वो झटका खा जाएगा, आंसर गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे सात इसका सही जवाब होगा, क्योंकि नौ से vibhajaka ke niyam पे नौ त्रिक सत्ताईस होता है और बीस प्लस सात हो रहा है तभी तो सत्ताईस नौ से विभाजित होगा। तो थोड़ा सा इस तरीके से भी देख लीजिएगा।
और अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि एक संख्या है सात अंकों की, एक सात अंकों की संख्या है, संख्या क्या है चौंसठ एक्स उनतीस, चौंसठ एक्स उनतीस वाई छः, दो चार छः सात। हाँ, तो ये सात अंकों की संख्या ये दी हुई है और कंडीशन ये है कि x is greater than y और दूसरी कंडीशन ये है कि ये बहत्तर से विभाजित है। तो अब मेन प्रश्न अब पूछ रहा है, प्रश्न ये कह रहा है two x minus y equal to question mark, ये प्रश्न पूछ रहा है। तो बहत्तर से विभाजित है तो आठ और नौ से विभाजित होगी, तो आठ से और चेक करते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा नौ वाई छः, आठ एक कम आठ, एक बचा और यहाँ पे y होगा, y की जगह पे कुछ रखेंगे देखते हैं, आ, और यहाँ पे छः, छः मतलब कि यहाँ पे सोलह होना चाहिए, तो यहाँ पे एक शेष बचना चाहिए। तो अगर यहाँ पे सात रख दें तो आठ दूनी सोलह हो जाए और यहाँ पे एक शेष बच जाएगा। तो y की एक वैल्यू हमको सात मिल गई। इसके कम से कम दो वैल्यू हमको ज्ञात होने चाहिए तभी तो होगा। आठ दूनी सोलह, अभी तो यहाँ एक ही पता चल रहा है, आठ एक कम आठ, एक वैल्यू और हमको यहाँ पे ज्ञात होनी चाहिए, क्योंकि अगर यहाँ पे x is greater than y कर रहा है तो यहाँ पे एक तो छप्पन होना चाहिए, एक सोलह हो सकता है और आठ के पहाड़े में एक छप्पन भी आता है। तो छप्पन के लिए भी हम चेक कर लेते हैं। अभी तक सोलह के लिए चेक किए हैं, अब छप्पन के लिए चेक करते हैं। तो छप्पन के लिए हम क्या करेंगे, अगर यहाँ पे छप्पन प्राप्त करना है तो आ, यहाँ पे कम से कम आठ एक कम आठ करेंगे तो अगर आठ पाँच तेरह, अगर y की जगह पे तीन रख दें तो आठ पाँच तेरह हो जाएगा, यहाँ पे पाँच शेष बचेगा, आठ सते छप्पन हो जाएगा। तो x की हमको और y की हमको दो वैल्यू प्राप्त हो गई, सात और पाँच, तो हमको लग रहा है पाँच ही सेटिस्फाई करेगा। देखिए क्या होता है, क्योंकि यहाँ x is greater than y condition को अप्लाई करना है। अब देखिए नौ से vibhajaka ke niyam के आधार पर चेक करेंगे तो ये छः चार दस, दस दो बारह, बारह नौ इक्कीस, इक्कीस छः सत्ताईस। अब सत्ताईस में क्या जोड़े, सत्ताईस प्लस पाँच ही करते हैं इधर, सत्ताईस पाँच बत्तीस हो जाएगा y की जगह पे, सत्ताईस पाँच बत्तीस, और बत्तीस नौ से विभाजित करने के लिए बत्तीस प्लस एक्स तो अभी बचा ही है, बत्तीस प्लस एक्स, तो यहाँ पे हो जाएगा नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस, तो यहाँ पे x की वैल्यू चार आ रही है, तो एक बार हम यहाँ पे सात रखते हैं, पाँच की वैल्यू पाँच रखने पे यहाँ पे यहाँ पे पाँच रखने पे ये बत्तीस आ जा रहा है, और बत्तीस करने पे यहाँ पे छत्तीस हो जाता है, और यहाँ पे चार आ रहा है, चार जो कि x की वैल्यू पाँच से छोटी है, चार की वैल्यू चार पाँच से छोटा है, तो यहाँ पे हम सात रखते हैं, देखते हैं एक बार सात से क्या होता है। तो सत्ताईस प्लस सात चौंतीस, अब चौंतीस नौ चौंतीस प्लस एक्स तो अभी बचा है, चौंतीस प्लस एक्स, देखते हैं क्या होता है। नौ चौक छत्तीस, हाँ नहीं नौ चौक छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, ये तो ज़्यादा हो जाएगा, सात सात चौदह चौंतीस, इधर बत्तीस हो रहा था। कंडीशन ये है कि x is greater than y, तो सात और पाँच, हमारे पास y की दो वैल्यू आ रही थी, सात और पाँच। एक बार फिर से इसको देखते हैं, चौंसठ एक्स दो नौ वाई छः, तो आठ से चेक करते हैं, इधर लास्ट के तीन अंक आठ नौ वाई छः, इधर आठ एकम आठ एक, यहाँ पे वाई और यहाँ पे इधर छः आ रहा है, तो आठ दूनी सोलह होगा तभी ये होगा। तो यहाँ पे अगर आठ दूनी सोलह करते हैं, आठ दूनी सोलह करते हैं तो यहाँ पे एक शेष बचेगा, अगर यहाँ पे सात रहेगा तो।
तो फिर आठ दूनी सोलह करके ये हो जाएगा। तो y की एक वैल्यू तो सात आ गई और दूसरी वैल्यू के लिए यहाँ पे आठ सते छप्पन होना चाहिए और छप्पन के लिए अगर हम यहाँ पे तेरह रख दें तो आठ एक कम आठ, आठ पाँच तेरह, तो y की वैल्यू हमको तीन, अच्छा तीन होना चाहिए, हम वहाँ पाँच लिख दिए थे, y की वैल्यू तीन होनी चाहिए, तो यही तो गड़बड़ हुआ था। चलिए y की वैल्यू हम तीन रखते हैं, तब देखते हैं क्या होता है। इसको जोड़ते हैं, छः चार दस, दस दो बारह और बारह नौ इक्कीस, इक्कीस छः, इक्कीस छः सत्ताईस, प्लस y की वैल्यू तीन रख देते हैं, तीस हो जाता है। तो अब देखते हैं y की वैल्यू तीन रखने पे नौ से विभाजित करेंगे तो तीस प्लस x तो अभी है ही, नौ बार चार बार ले जाते हैं, नौ चौक छत्तीस, x की वैल्यू चार आ गई, ये ठीक है। x की वैल्यू चार, y की वैल्यू तीन, ठीक। तो x और y की वैल्यू हमको फाइंड हो गई। अब हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ पे हम वैल्यू रख देंगे। दो गुणे x की वैल्यू हमको मिली है चार माइनस y की वैल्यू तीन, चार दूनी आठ माइनस तीन बराबर पाँच। तो कभी कभी कोई प्रश्न समय लगा देता है। चार दूनी आठ माइनस तीन बराबर पाँच, सही होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चल रहे हैं। आ, अगला प्रश्न कह रहा है कि एक संख्या है, संख्या कह रहा है कि चार पाँच सात आठ नौ किस एक संख्या से विभाजित होने वाली संख्या है, मतलब किससे विभाजित होगी, विभाजित होगी। ऑप्शन दिया हुआ है, पहला ऑप्शन दिया हुआ है केवल दो से, सॉरी केवल तीन से, ऑप्शन दिया हुआ है केवल तीन से, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है केवल नौ से, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है बी ऑप्शन दिया हुआ है नौ से, सी ऑप्शन दिया हुआ है सात और नौ से, सात और तीन से, सात और तीन से, और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है तीन और नौ से, तीन और नौ से। तो इस तरीके से हम चेक करने। देखिए अब तीन और नौ से तो यहाँ पे देखिए तीन से तो इसमें दिया हुआ है, तीन से चेक करने का जरूरत नहीं क्योंकि तीन तो सभी ऑप्शन में दिया हुआ है, इससे भी इसमें भी तीन त्रिक का नौ तो ये भी तीन से विभाजित हो जाएगा, ये भी ये भी, तीन से चेक करने का कोई मतलब नहीं। अब देखिए नौ से एक बार चेक कर लेते हैं। नौ से चेक करने का ऑप्शन ये है, नौ से चेक करने का तरीका है, इनका योग अगर नौ से विभाजित है तो काम हो जाएगा। पाँच चार नौ, नौ सात सोलह, सोलह आठ चौबीस, सोलह सोलह आठ चौबीस और चौबीस नौ हो जाएगा तैंतीस, तैंतीस नौ से विभाजित नहीं है, तो ये नौ से विभाजित नहीं है, नौ से ये भी विभाजित नहीं। अब बचता है तीन से तो है, लेकिन सात से देखते हैं सात से विभाजित है कि नहीं। सात से vibhajaka ke niyam यह कहता है कि जो संख्या दी हुई है उसमें से आखिरी वाली संख्या को दो गुना कर देते हैं, तो ये संख्या दी हुई है चार पाँच सात आठ और आखिरी अंक को छोड़कर उसमें जोड़ देते हैं तो नौ दूनी अठारह हो जाएगा, तो इसमें अठारह जोड़ देते हैं, ये कितना हो जाएगा आठ आठ सोलह, सात एक आठ एक नौ पाँच चार। अभी भी ये नहीं पता चलेगा तो फिर से वही प्रक्रिया दोहराते हैं, छः दूनी बारह हो जाएगा, तो इसमें बारह अब जोड़ देते हैं, इसको हटा देंगे अब, तो अब बारह सिर्फ इसी में जोड़ेंगे, तो नौ दो ग्यारह, पाँच एक छः एक सात और इधर चार। अभी भी नहीं पता चल रहा तो फिर से यही प्रक्रिया दोहराते हैं, तो एक गुणे दो बराबर दो, तो इसमें दो जोड़ देते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा चार नौ और ये सात से विभाजित है, सात सौ उनचास, तो ये सात से और तीन से दोनों से विभाजित है, तो अपना काम हो गया, सी ऑप्शन सही हो गया। तो इस तरीके से अगर याद रहेगा कि अच्छा नौ से vibhajaka ka niyam क्या है, सात से vibhajaka ka niyam क्या है, तीन से vibhajaka ka niyam क्या है, तो अपना काम हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोगों ने देखा कि ये तीन और सात से दोनों संख्याओं से विभाजित है। इसी तरीके से एक आध उदाहरण को और ले लेते हैं, एक बढ़िया उदाहरण लेते हैं कि कह रहा है चलिए एक उदाहरण और ले लेते हैं। कह रहा है कि एक संख्या है तीस चौहत्तर चार, चौहत्तर चार, पांच अंकों की संख्या है तीस चौहत्तर चार। कह रहा है कि आ, संख्या ये एक अंक वाली किस संख्या से विभाजित है, एक अंक वाली किस संख्या से विभाजित है, विभाजित है। ये बेहतरीन प्रश्न है। अब देखिए प्रश्न आप लोगों ने देख लिया। प्रश्न ये कह रहा है कि ये जो संख्या है वो किस एक अंक वाली संख्या से विभाजित है। तो इसका अर्थ ये है कि वो जो जिससे विभाजित होगी वो संख्या दो से लेकर के नौ के बीच में होगा, दो से लेकर के नौ के बीच में होगा, और ये संख्या दस ग्यारह बारह से मतलब नहीं है। अब देखिए यहाँ पे हम देख सकते हैं कि दो से vibhajaka ka niyam हम लोगों ने क्या देखा था। दो से vibhajaka ka niyam ये कहता है जिस संख्या के अंत में इकाई हो, आखिरी अंक जो है इकाई हो, वो संख्या दो से विभाजित है। तो अपने पास एक अंक तो आ गया, एक अंक वाली संख्या एक ठो आ गई, वो दो है, तो दो से विभाजित है। अब देखिए तीन से vibhajaka ka niyam क्या कहता है। तीन से vibhajaka ka niyam कहता है कि इन संख्याओं का योग तीन से विभाजित होना चाहिए। तो सात तीन दस, दस चार चौदह, चार अठारह, तो अठारह भागे तीन छंग अठारह, तो तीन से भी विभाजित है ये संख्या। चलिए दो संख्याएं मिल गई, दो संख्या। अच्छा आपको हम ऑप्शन दे देते हैं, ऑप्शन क्या क्या है। पहला ऑप्शन कह रहा है कि पाँच सात को छोड़कर, पहला ऑप्शन कह रहा है कि पाँच और सात को छोड़कर, पाँच और सात को छोड़कर सभी संख्याओं से, इनसे नहीं है बाकी सभी संख्याओं से। बी कह रहा है कि दो तीन और छः से, दो तीन और छः से। अब देखिए सी ऑप्शन कह रहा है कि दो तीन छः और नौ से, दो तीन छः और नौ से। डी ऑप्शन कह रहा है कि पाँच को छोड़कर अन्य सभी संख्याओं से, पाँच को छोड़कर, पाँच से नहीं है बाकी अन्य सभी संख्याओं से। अब देखिए तो ये तो सही कह रहा है पहला ऑप्शन कि पाँच और सात से विभाजित नहीं है, क्योंकि पाँच का vibhajaka ka niyam कहता है कि उस संख्या के अंत में पाँच होना चाहिए। तीसरा हम चेक करते हैं, दो से हो गया, तीन से हो गया, चार से हो गया। अब चार से हम चेक करते हैं, चार के vibhajaka ka niyam यह कहता है आखिरी दो अंक जो है वो चार से विभाजित होने चाहिए। चौवालीस जो है चार से विभाजित हो जाएगा, तो ये संख्या चार से भी विभाजित है। अब देखिए चौथी संख्या से हम चेक करते हैं, चार के बाद पाँच से विभाजित नहीं होगा, क्योंकि पाँच का vibhajaka ka niyam, पाँच से vibhajaka ka niyam ये कहता है आखिरी अंक पाँच होने चाहिए, तो पाँच से विभाजित नहीं है। पांचवी संख्या हम देखते हैं, छह से vibhajaka ka niyam यह कहता है जो संख्या दो और तीन दोनों से विभाजित हो वो संख्या छह से विभाजित होगी। तो हमने ऊपर देखा ये संख्या दो और तीन दोनों संख्याओं से विभाजित है, इसलिए संख्या छह से विभाजित होगी। सात से vibhajaka ka niyam क्या कहता है? सात से vibhajaka ka niyam ये कहता है कि जो दी हुई संख्याएं हैं उनमें से आखिरी संख्या के को दोगुना करके आखिरी संख्या को दोगुना करके बाकी बाकी बची हुई संख्याओं में जोड़ देते हैं। तो आखिरी संख्या जो है आठ चार है, इसमें दो गुना कर देंगे तो यहाँ पे आठ हो जाएगा, बाकी संख्या आठ चार बारह, सात एक आठ, इधर जीरो हो जाएगा तीन। अभी भी नहीं पता चल रहा है तो इसको दो गुना कर देंगे तो दो दूनी चार हो जाएगा, तो इसमें चार जोड़ देते हैं तो तीन सौ बारह हो जाएगा। अभी भी नहीं चलिए पता चल रहा है तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, इसको भी दो गुना करके जोड़ देंगे तो यहाँ पे इकतीस चार पैंतीस हो जाएगा, इकतीस चार पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस सात पचा पैंतीस, सात से ये विभाजित है, तो ये संख्या सात से विभाजित है। तो अब देखिए पहला ऑप्शन कह रहा है पाँच और सात से को छोड़कर सभी संख्याओं से विभाजित है, तो ये संख्या तो सात से भी विभाजित है, इसलिए पहला ऑप्शन गलत। चलिए दूसरा ऑप्शन कह रहा है ती दो तीन छः इससे विभाजित है, तो इन सभी से विभाजित है, सात से भी विभाजित है। अब चलिए हम चौथा देख लेते हैं, सतवा देख लेते हैं। सतवा ऑप्शन अपने पास है आठ से vibhajaka ka niyam. आठ से vibhajaka ka niyam ये कहता है आखिरी तीन अंक जो हैं वो आठ से विभाजित होने चाहिए। तो आखिरी तीन अंक सात से चौवालीस है, तो ये देखते हैं सात सौ चौवालीस इससे विभाजित है कि नहीं। तो नौ अठे आठ नौ बहत्तर, यहाँ पे दो बचा, यहाँ पे चार, आठ त्रिक चौबीस। तो ये भैया ये तो आठ से विभाजित है, ये संख्या तो आठ से भी विभाजित है, तो ये भी विभाजित है। अब देखते हैं नौ से vibhajaka ka niyam क्या कहता है। आठवीं संख्या अपने पास नौ है, नौ से vibhajaka ka niyam कहता है सभी संख्याओं का योग जो है वो नौ से विभाजित होना चाहिए।
सात तीन दस, चार चौदह, चौदह चार अठारह, अठारह जो है नौ से भी विभाजित है, तो यहाँ पे भी यहाँ पे ये आ, सही है, नौ से विभाजित है। तो हमने क्या देखा यहाँ पे, हमने देखा कि हमने दो से नौ तक के vibhajaka ka niyam को दोहरा लिया और ये प्राप्त किया कि ये संख्या पाँच के अलावा अन्य सभी संख्याओं से विभाजित है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। हम लोगों ने यहाँ पे इन सभी को चेक किया और देखा कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। तो उम्मीद है ये सारे प्रश्न आपको समझ में आए होंगे और आपको बहुत अच्छा लगा होगा पढ़ करके। आपको अगर कोई सुझाव देना है तो कमेंट सेक्शन में सुझाव जरूर दे दीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद, जय हिंद।